हेलो फ्रेंड्स, आपको GurukulDham और GD Campus की तरफ से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलो अब हम बात करते हैं कि दीपावली है वो कब मनाई जाती है, यानी हिंदी महीनों में वो दीपावली कब मनाई जाती है। तो हिंदी महीनों में कार्तिक अमावस्या को है वो दिवाली मनाई जाती है। अब अपन देखते हैं कि दिवाली यानी दीपावली है उसका अर्थ क्या है। दीपावली का अगर मीन्स देखें, संधि विच्छेद देखें तो दीपावली का अर्थ है दिया धन आवली, यानी दिया तो सभी जानते हो दीपक, आवली यानी लाइन या श्रृंखला, यानी दीपकों की लाइन। दीपावली का अर्थ है दीपकों की लाइन, यानी तो इस दिन है दीवों की दियों की लाइन लगाई जाती है, यानी दीपावली के लिए डेकोरेशन दियों के रूप में किया जाता है। अब अपन इसके पीछे की पौराणिक कथाएं देखते हैं। जो वास्तविक कथा मानी जाए तो ये सभी जानते हो वास्तविक कथा तो कि भगवान राम है वो अपनी पत्नी सीता और अपने भाई लक्ष्मण के साथ अपने वतन अयोध्या है वो वापस लौटे थे। तो उस खुशी में अयोध्या वासियों ने अपने घर साफ सुथरे करके चारों तरफ रंगोलियां और फूलों से सजावट के साथ ही घी के दीपक है वो पूरे अयोध्या में जलाए थे। तो पूरे अयोध्या को प्रकाशमान किया था। तो उस खुशी में है वो दिवाली मनाई जाती है। और अगर इसकी और कथाएं देखे जाए तो इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने अपनी पत्नी सत्यभामा के साथ नरकासुर नामक जो राक्षस था उसके चंगुल से पूरी द्वारिका को मुक्त किया था। तो उस खुशी में, उनके आगमन की खुशी में द्वारिका वासियों ने दीपक जलाए थे। और कथा देखी जाए तो इस दिन समुद्र मंथन के समय भगवान धन्वंतरी और माता लक्ष्मी प्रकट हुए थे, तो उस खुशी में दीपक है वो जलाए गए थे। और इस दिन दीपदान की परंपरा को भी माना जाता है। ऐसे माना जाता है कि जो दीपदान किया जाता है वो आध्यात्मिक का प्रतीक होता है। साथ में अगर अपन बात करें कि ये जो दीपक है इसके पीछे एक और भी कथा मानी जाती है कि जो भगवान सूर्य भगवान थे उनका जब जन्म हुआ था तब उनके उदय का समय के बाद जब उनके अस्त का समय आया तब वो विचार में पड़ गए। उन्होंने सोचा कि अब है वो मेरे जो संसार है उसको प्रकाशमान कौन करेगा, जब मैं अस्त हो जाऊंगा तब मेरे जो संसार है वो पूरा संसार अंधकार में डूब जाएगा। तो उस चिंता को समझकर एक दीपक ने कहा, भगवान आप चिंता मत कीजिए, मैं छोटा हूँ बट मैं पूरे आपके जो संसार है उसको पूरी रात्रि तक मैं उसको प्रकाशमान कर सकता हूँ। तो सूर्य भगवान उसकी बात को सुनकर चिंता विहीन होकर अस्त हो गए। तो तब से पूरी रात्रि को जो दिया है वो जलता है और सूर्य उदय होता है तब वो दिया है वो अपन नहीं जलाते हैं। और एक चीज़ और मानी जाती है कि जहाँ तक प्रकाश सूर्य का नहीं पहुँच पाता है वहाँ तक दीपक का प्रकाश है वो पहुँच जाता है। तो दीपक को है वो सूर्य का एक भाग यानी सूर्यो संभवो दीप है भी कहा जाता है। और अब अपन बात करें कि दीपक की उत्पत्ति कहाँ से हुई। दीपक है वो यज्ञ से उत्पन्न हुआ था और भी इसके पुराने रीज़न माने जाते हैं कि उस समय मतलब जो आदिवासी लोग थे वो पत्थरों के दीपक बनाया करते थे। दीपक है बहुत सारे प्रकार के होते हैं। अगर अपन बात करें पुराणों में जब पूजा अर्चना की जाती थी तो उस समय जो दीपक काम में लिए जाते थे उन दीपकों को क्या कहा जाता था? उनको अर्चना दीपक के नाम से जाना जाता था। और अपनी जो संस्कृति है मोहनजोदड़ो और हड़प्पा संस्कृति, उनकी अगर अपन बात करें तो मोहनजोदड़ो में गोलाकार दीपक प्राप्त हुए थे मिट्टी के। तो गोलाकार दीपक मिट्टी के वो मोहनजोदड़ो में प्राप्त हुए और हड़प्पा संस्कृति में चौकोर आकार के जो आपके दीपक है वो प्राप्त हुए थे। चौकोर आकार में चार स्थान होते हैं, उन चारों स्थानों में बत्तियों रखने का स्थान था। और ये जो मोहन हड़प्पा जो संस्कृति है इसके दीपक अगर बात करें कहाँ प्राप्त हुए तो ये बलूचिस्तान में माल नामी स्थान में प्राप्त हुए थे। साथ में ही कलहण की राजतरंगिणी जो रचना है उसमें ये बात भी बताई गई है कि जो धनिकों के घर में मणिक दीपक यानी उसे मणिदीप बोला जाता है वो जलाए जाते थे। और साथ में ही अगर अपन बात करें कि दीपावली को किस नाम से जाना जाता है तो इनका एक अन्य नाम और भी है तिहार या स्वंती। दीपावली को तिहार व स्वंती के नाम से भी जाना जाता है। और अपने जो अजंता और एलोरा की जो गुफा है उनमें है वो मिट्टी के दीपक पाए गए हैं। तो यानी दीपकों का आविष्कार बहुत प्राचीन काल से हो चुका है। और ये जो दीपक है वो किसके प्रतीक माने जाते हैं? ये अहिंसा और सत्य का द्योतक माने जाते हैं। यानी कि अंधकार, अंधकार क्या होती है? बुराई होती है, तो बुराई पे अच्छाई का प्रतीक होते हैं दीपक। तो इस दिन दिवाली के दिन है वो दीपक जलाए जाते हैं। और एक रीज़न और है कि अमावस्या, अमावस्या अंधेरे की रात्रि होती है, तो उसके अंधेरे को दूर करने के लिए दीपक से पूरा जो रात्रि है वो प्रकाशमान की जाती है, जिससे अंधकार दूर होता है। तो फ्रेंड्स, आप सभी को दिवाली की पुनः हार्दिक शुभकामनाएं। और इस दिन पकवान बनाइए, हर्ष और उल्लास के साथ दीपावली का त्यौहार है खुशी खुशी से मनाइए। तो सभी को हैप्पी दिवाली।